तो दोस्तो कैसे हैं आप लोग आज किस वीडियो में हम बात करने वाले सबसे दिंदार हॉलिवुड मुविस के बारे में जो एक्षन और कॉमेडिय से पूल जिता से भड़ी होगी अगर आप लोगो को भी होलिवुड की मुवी देखना पसंदे तो बीडियो को बिल्कुल भी इसकिप मत करना क्या पता आपकी फेवरेट मुवी भी आप से मिस हो जाए अगर आप लोग चैनल पर पहली बारा हो तो वीडियो को लाइक के सद चैनल को भी सुब्सक्राइब कर अगर बात करें इस मुवी की कहाने की तो इस मुवी में कहानी देखने को मिलती है 65 मिलियन साल पहले की जहां पर एक हवाई जहाज पिर्थी पर एक क्रेस लेंडिंग करता है और उस एरपलेन के सभी लोग मारे जाते हैं लेकिन दो लोग बच जाते हैं उस समय धरती पर ब महां पर खुद को बचा पाएंगे और इसके समने कैसी कैसी अर्चने आएंगी यह सब जानने के लिए आपको यह मुवी देखने परेगी यह मुवी बहुती मस्त फैंटेसी एडवेंचर से भरी भी मुवी है तो आप लोगों को अगर एडवेंचर मुवी देखना पसंद अरते तो आप लोग इस मुवी को एक बार जरूर देख सकते हो अर्फ नमबर वन यह यह मूवी साल । 20-30 में रिलिज रेलिज हो चुकि एक एक्सणए अर्डवेंचर मुवी घंब है अगर बात करें इस मुवी की कहानी की तो मुवी में कहानी देखने को मिलती है एक एस आधिenser जो कि आधा ही बैम्पायर है जो एक गाउह में ये लोगों को देदाने का काम करता है और वहां के लोगों को ये बचाना के लिए ऐसा लेता एंग MARC अपने हीरो का सामना एकी बहुत ही पाववर्फुल बैम्पायर से हो जाता है तो क्या अपना हीरो उस बेंपायर को हड़ा पाएगा और अपना हीरो बेंपायर कैसे बना ये सरफ जानने के लिए तो आपको ये मूबी देखने पड़ेगी ये बहुत ही मस्त रोमेंटिक नहीं है बेंपायर मूबी है नमर 3 था मारवल शीव मूबी साल दोहेर तएस में रिलेज हो चुकि एक एंसन एडवेंचर सुपर हिरो मूबी है अगर बात करें इस मूबी की कहाने की तो इस मूबी में कहानी देखने को मिलती है तीन फिमेल सुपर हीरो की जिनको साथ मिलकर आपनी दुनिया को बचाना होता है एक बहुती बड़े खत्रे से तो क्या ये लोग दुनिया को बचा पाएंगे या नहीं ये सब जानने के लिए आपको ये मुवी देखने पड़ेगी ये बुवी बहुती मस्तों सुपर हीरो मुवी है अगर आप लोगों को फिमेल सुपर हीरो मुवी देखना पसंदे तो इस मुवी को एक बार देरूट देख सकते हो अगर बात करे इस मुवी की कहानी की तो इस मुवी में आपके लड़के की जो एक दिन एलियन टेक्नलोटी के संपर्क में आजाता है जिसके बाद उस लड़के में कुछ पावरा आजाती है और आगे इस लड़के साथ क्या कुछ होता है यह सब जानने के लिए तो आपको यह मुवी देखने पड़ेगी इस मुवी में आपको बहुत ज्यादा थ्रिल देखने को मिलेगा अगर आपको भी एक्षन और फेंटैसी मुवी देखना पसंदे तो आप लोग इस मुवी को एक बार जरूट देख सकते हो यह मुवी है यह मुवी में आपको एक्षन की बिल्कुल भी कमी नहीं होगी और बात करें इस मुवी की कहाने की तो इस मुवी में कहानी देखने को मिलती है कार की जो अपने आपको कार से रोबोट में बन जाते हैं और आपको यह मुवी हिंदी में ही देखने को मिल जाएगी और पसंद आएगी अगर आप लोगों को भी कारोवर्स मूवी देखना पसंदे तो इस मूवी को एक बार जरूर देख सकते हो